इंग्रोष्ट वर्ड का हिंदी मीनिंग क्या होता है आए आज किस वीडियो में समझ लेते हैं इंग्रोष्ट वर्ड का हिंदी मतलब होता है तल्लीन, लीन या फिर मगन यहने कि having all one's attention or interest absorbed by someone or something आए इस एक example से समझते हैं इसका हिंदी मतलब क्या हुआ? कि वह अपने काम में तल्लीन है तो आए होप इंग्रोष्ट वर्ड का हिंदी मीनिंग आप लोग जान गए होंगे ऐसे ही और डेली उसिज वर्ड जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें